सो गाइस, आज हम बात करेंगे मज़मून नवेसी की, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मज़मून नवेसी, ठीक है। और मज़मून का मतलब होता है टॉपिक या कोई ऐसी चीज़ जो जिससे किसी चीज़ पे लिखा जाए, स्कूल के नाम पे या गांधी जी के नाम पे या कोई भी नेता, कोई भी फिल्मी इंडस्ट्री का कोई भी शख्स या पेड़ के ऊपर या किसी त्यौहार के ऊपर, ठीक है। तो उस पर मज़मून लिखने को स्कूल में, कॉलेज में या कहीं भी जहां आप जा सकते हैं उर्दू के एग्ज़ाम में, तो वहां आ सकता है, ठीक। तो चलिए फिर शुरू करते हैं पढ़ना। हर स्कूल में बच्चों को मज़मून नवेसी लिखना सिखाया जाता है, ठीक है। मज़मून नवेसी यानी कि मज़मून लिखना, ठीक है, या मज़मून लिखने का काम। जो तलबा, ठीक है, तलबा बोलते हैं स्टूडेंट को, उस वक्त उस्ताद की बातें तवज्जो से सुन लें, ठीक है, उन्हें कामयाबी मिलती है। और तवज्जो बोलते हैं ध्यान। और आम तौर पर बच्चे शुरू में मज़मून लिखने से घबराते हैं और दूसरे के लिखे हुए मज़ामीन रट कर लिखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मज़ामीन यानी मज़मून का प्लूरल फॉर्म, ठीक। तो ये समझ सकते हैं आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। इसका नतीजा ये होता है कि वो कभी भी अच्छे मज़मून निगार नहीं बन पाते, क्योंकि वो मज़मून निगार यानी कि वो शख्स जो मज़मून लिखता है या अच्छा लिखना जानता है। ऐसा नहीं है कि वो अच्छा मज़मून नहीं लिख सकते, बस ज़रा ज़रा सी तवज्जो की, तवज्जो बोलते हैं ध्यान की ज़रूरत है। इब्तिदा में यानी शुरू में, ठीक है, दुश्वारियाँ आएंगी, लेकिन लिखते लिखते महारत होती जाएगी, यानी हाँ, क्योंकि मज़मून नवेसी का ताल्लुक मश्क से है। मश्क बोलते हैं practice, because you know practice makes a man perfect. इसलिए मुख्तलिफ़ मौज़ूआत, मौज़ू का प्लूरल फॉर्म मौज़ूआत पर मुताला करके अपने अंदाज़ में मज़मून लिखने की कोशिश करें तो आप एक दिन अच्छे मज़मून निगार बन जाएंगे, ठीक है। मुताला बोलते हैं एक तरह से रिसर्च को। अभी पढ़ते हैं हम मज़मून कैसे लिखें, तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट, इसको आप देखें समझें। पहला है, मज़मून लिखने से पहले उन्वान पर अच्छी तरह गौर करना चाहिए। उन्वान यानी कि टॉपिक्स। फिर जो बातें दिमाग में आएँ उन्हें एक अलग कागज़ पर तहरीर कर लें यानी लिख लें, और उनकी तरतीब का ख्याल रखें। तरतीब बोलते हैं सीरियल वाइज जो लिखते हैं किसी चीज़ को या रखते हैं, ठीक है। और गाइस देखिए, तहरीर बोलते हैं लिखना, समझ सकते हैं आप। दूसरा पॉइंट हम पढ़ेंगे, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर कर लें इसको, ठीक।
सेकंड पॉइंट है, मजमून के तीन हिस्से होते हैं। तमहीद, पहला है तमहीद, ठीक है, क्या है ये, इसका अभी हम पढ़ेंगे। दूसरा नफ्स मजमून और तीसरा है ख़ात्मा, जहाँ पर बात ख़त्म हो की जाती है किसी भी मजमून को जब लिखते हैं। तमहीद क्या है, इसकी तारीफ़ या इसकी definition या इसकी परिभाषा देखते हैं। मजमून तमहीद, मजमून के शुरू के हिस्से को तमहीद कहते हैं, ठीक है, जिसमें उन्वान की तारीफ़ यानी टॉपिक्स की definition, ठीक है, और मजमून के लिए फ़िज़ा तैयार की जाती है। फ़िज़ा बोलते हैं एक इन्वायरमेंट बनाया जाता है, ठीक है, शुरू का जो मामला है। तो दूसरा पॉइंट देखिए, नफ्स मजमून, तमहीद के बाद असल मौजू पर पेश किए गए ख़यालात को नफ्स मजमून या मजमून का मवाद कहते हैं। मवाद एक तरह से बोलते हैं मटेरियल्स को, ठीक है, इंग्लिश का इसका वर्ड हुआ मवाद का मटेरियल, है ना। अब गाइस देखते हैं हम, ठीक है, तो ये दो पॉइंट्स हुए जो कि क्लियर हो गए, नहीं हुए हैं तो दोबारा रिपीट करके सुन सकते हैं। अब हम चलेंगे पॉइंट नंबर तीसरे के, ठीक है, तो गाइस हमारे साथ बने रहिए। पॉइंट नंबर तीन, ख़ात्मा। अपने ख़यालात को पेश करने के बाद एक नतीजा भी निकाला जाता है, यानी रिज़ल्ट निकाला जाता है। यही नतीजा मजमून का आखिरी हिस्सा यानी ख़ात्मा कहलाता है। यानी मजमून जब लिखते हैं आप तो लास्ट का जो पॉइंट होता है, यानी लास्ट का जो पैरा, पैरा समझ लीजिए आप, या चार पाँच दस लाइन की जो भी हो सकता है, जितना बड़ा मजमून है, जितने वर्ड्स में लिखा गया है, उसको तीन हिस्सों में बांट लेना आपको, ठीक है। अब देखते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ें। वो तो था मजमून की लिखने का तरीका, ये है मजमून की किस्में यानी टाइप्स ऑफ मजमून, you know types. मजमून तीन तरह के होते हैं, आप देख सकते हैं इसमें, ठीक है। सॉरी गाइस, हिल रहा है। तो पहला पॉइंट देखिए, ठीक है, तीन तरह के होते हैं मजमून। पहला है मजमून बयानी, यानी जिसमें बयान किया जाए। इसमें किसी चीज़ या मकान या जानदार का बयान पाया जाता है। बयान यानी कि डिस्क्राइब किया जाता है, उसको डिस्क्रिप्शन लिखा जाता है उसके बारे में, है ना, ठीक है। मसलन गाय, मसलन बोलते हैं मिसाल के तौर पर, गाय के मजमून के लिए उसके जिस्म की बनावट, ठीक है, यानी कैसे दिखती है वो, उसका रंग, खुराक यानी कितना खाती है, कितने घास खा जाती है, और दीगर तफसीलात, तफसीलात बोलते हैं डिटेल्स, बयान करनी होंगी, ठीक है, यानी कि डिस्क्राइब डिस्क्राइब करना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा। चुनाचे ऐसे मज़ामीन को बयानिया मज़ामीन कहते हैं। तो ये चीज़ थी बहुत ही ज़्यादा समझने वाली, देखने वाली, सुनने वाली। अब देखते हैं तीसरा पॉइंट, मजमून हकाई। मजमून हिकाई क्या है ये आपको अभी बताया जाएगा। तो गाइस देखिए मजमून हिकाई, ठीक है, बने रहिए हमारे साथ, कहीं जाना मत प्लीज़, हाँ प्लीज़, ठीक है।
इसमें वो तमाम मज़ामीन शामिल हैं जिस, जिसमें किसी वाक़या यानी इंसिडेंस या किसी की सवानेह शामिल हो। सवानेह यानी कि बायोग्राफी जिसे बोलते हैं हम इंग्लिश में, ठीक है। सवानेह उमरियाँ यानी बायोग्राफी, लाइफ बायोग्राफी, और हिकायतें, ठीक है, हिकायतें आप जानते हैं, नहीं जानते तो अभी समझेंगे आप, या वाक़े यानी कि इंसिडेंट्स या एक्सीडेंट्स, दोनों एक ही बात है। वाक़े का ज़िक्र मज़मून, मज़मून हिकाई कहलाता है, ठीक है। तो ये definition थी मज़मून हिकाई की गाइस, तो आप समझ सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे तीसरा पॉइंट, मज़मून ज़हनी। ऐसे मज़ामीन जिनमें गौर और फ़िक्र की ज़रूरत हो, है ना, यानी कि सोचने समझने की ज़रूरत हो, दिमाग का इस्तेमाल हो, ठीक है। मसलन ईमानदारी या तालीम जैसे उन्वानात यानी टॉपिक्स, उन्वानात यानी टॉपिक्स, ठीक है, तो है ना, और ये समझ सकते हैं आप, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए, उन्वानात पर जब मज़मून लिखा जाएगा तो उन चीज़ों पर गौर व फ़िक्र करके अपनी तरफ से लिखना होगा, यानी अपना दिमाग, अपना जहन लगाना पड़ेगा। तो गाइस आप समझ सकते हैं, ये थे मज़मून की किस्में, है ना, किस किस तरह के मज़मून होते हैं। तो ये तीन थी और हमने यहाँ बताया हम, हम मज़मून कैसे लिखें, यानी ये तरीका है, और इसको, इसके भी तीन पार्ट हैं, इसको तीन पार्ट में लिख देना है, ठीक है। और बस गाइस इसमें और कुछ तो है नहीं है, तो यही चीज़ आपको समझाने की ज़रूरत ज़रूरी है। और अगले पार्ट में यू नो ये किसमें बताई मैंने, अगले पार्ट में मैं आपको बताऊंगा गाइस कि मज़मून कौन-कौन से मज़मून और क्या एक लिख के दिखाएंगे, ठीक है। चलिए फिर गाइस आपसे लेते हैं अभी अलविदा, तब तक खुश रहें, आबाद रहें। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel that is UrduWithZia, ठीक है गाइस। चलिए फिर बाय बाय, टेक केयर।